नमस्कार, आप सुन रहे हैं Radio Hindusthan. मैं मनीषा एक बार फिर करने आई हूँ रिश्तों की बात। रिश्ते नाते, क्या सार है रिश्तों का? जरा रुकिए, जरा ठहरिए और देखिए जिंदगी की ट्रेन कितनी तीव्र गति से दौड़े जा रही है और रास्ते में आने वाले स्टेशन फिर नहीं आएंगे जिंदगी के सफर में। तो जरा ठहरिए और वर्तमान पलों को जी लीजिए। जा सिमरन जा, जी ले अपनी जिंदगी। दोस्तों, खूबसूरत रिश्ते ही हमारी रियल लाइफ हैं और जीवन की इस आपाधापी में हम उन्हें इग्नोर करने लग जाते हैं। जैसे पौधों को खाद पानी ना दो तो उनकी ग्रोथ रुक जाती है, वो सूखने लगते हैं, मरने लगते हैं। ऐसे ही हमारे रिश्ते भी। I understand कि आजकल की हेक्टिक लाइफ में टाइम की कमी है, लेकिन कम ही सही बट क्वालिटी टाइम ज़रूर देना चाहिए रिश्तों को। आपकी एक स्माइल, एक कॉल, एक गेट टुगेदर रिश्तों को जीवन देता है। पैब्लो नेरुदा की एक पोएम है कीपिंग क्वाइट, जिसमें वो self introspection that is self analysis करने के लिए कहते हैं। हम क्या हैं, क्या हमें चाहिए और हम क्या कर रहे हैं। यदि हम ये जान लें तो हमारी लाइफ में खुशियां आ सकती हैं, हमारे रिश्ते खूबसूरत और स्वस्थ बन सकते हैं। पैब्लो नेरुदा आगे कहते हैं, victory with no survivors is meaningless. अर्थात जीवन की दौड़ में यदि आप जीत भी गए लेकिन आपकी उस जीत को सेलिब्रेट करने वाला कोई नहीं आपके साथ, तो क्या वैल्यू उस जीत की। जीत की कीमत यदि आपके अपने हैं तो वो विक्ट्री, वो जीत मीनिंगलेस है। आपके रिश्तों को आपकी ज़रूरत है और आपको आपके रिश्तों की। यदि समय रहते ही रिश्तों को संवारा ना जाए तो रॉबर्ट फ्रॉस्ट की poem the road not taken जैसी कंडीशन हो जाती है। अब पछताए होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत। जिंदगी के सफर में गुजर जाते हैं जो मकाम, वो फिर नहीं आते, वो फिर नहीं आते। तो समय रहते ही रिश्ते संभालिए, उन्हें जी लीजिए। इसका एक ज्वलंत उदाहरण हम आज के समाज में देख सकते हैं। जब बच्चे छोटे तो माता-पिता उन्हें मेड के पास छोड़ते हैं या क्रैश में, और पैसा तो खर्च करते हैं उन पर, महंगे स्कूल में पढ़ाते हैं, हॉबी क्लासेस में भेजते हैं, सारी लग्जरीज देते हैं, लेकिन नहीं दे पाते तो बस वो प्यार, वो सुपरविजन, वो केयर, वो समय जिसकी बच्चों को सबसे अधिक ज़रूरत। और कॉन्सिक्वेंसेस, बच्चे भी बड़े होकर बस पैसा अर्न करने की मशीन बनकर रह जाते, भाव शून्य, भावना शून्य। वो भी अपने पेरेंट्स को ओल्ड एज में पैसा तो देते लेकिन समय नहीं। या फिर कुछ कंडीशंस में देखा जाता है माता पिता जैसे उन्हें क्रैश में भेज देते थे बचपन में बच्चों को, वैसे ही माता पिता को भी वृद्ध आश्रम में रहना पड़ता है। Very sad pathetic condition it is. भौतिकवाद की इस दुनिया में प्रेम और रिश्ते ऑब्सोलीट हो गए हैं। रिश्तों की कद्र कीजिए साहिब, ये वो बेशकीमती दौलत है जो किसी कोहिनूर से भी बढ़कर है। ये वो ताकत है जो किसी हॉर्लिक्स या कॉम्प्लेन से नहीं मिलती। भाव से पत्थर भी पूजे तो भगवान बन जाते हैं। तो इंसानी रिश्तों की कद्र करेंगे तो भगवान के साक्षात दर्शन हो जाएंगे। तो दोस्तों, कदर करिए अपने रिश्तों की, जी लीजिए अपनी ज़िंदगी अपने खूबसूरत रिश्तों के साथ। मैं मनीषा ऐसे ही करती रहूँगी रिश्ते नातों की बात, रिश्तों का साथ। तब तक करते रहिए काम और सुनते रहिए Radio Hindusthan.